तो दोस्तों आज हमने gaming projector मंगाया और हमने तो भाई साहब यहाँ पे गेम चला दी gta 5 धुआंधार प्लेयर के साथ हम भी चले। आगे सिर्फ़ gaming नहीं भाई साहब, यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ पे ए फॉर एप्पल ये भी पढ़ाया जाएगा। तो दोस्तों आज बिल्कुल दिमाग घूम गया और भाई हमने मंगा लिया भाई 4K projector. Yes यार, ये बाबाल चीज़, मतलब gaming तो हम सबने करी है बट इतनी सी स्क्रीन से मज़ा नहीं है जो फन इतनी बड़ी स्क्रीन में है। क्यों? पहले मैं खुद एक्साइटेड हूँ भाई gta 5 game को बहुत बड़ी स्क्रीन में खेलेंगे। साथ ही साथ भाई जो मैंने Projector मंगाया ना, इसमें इनबिल्ट एंड्रॉइड आता है। सोच के देखो हम क्या क्या कुछ कर सकते हैं। अभी सब कुछ बड़े स्क्रीन में होने वाला है यार, Big Screen बिग फन वाली बात है। बाकी दोस्तों अब इसे यार अनबॉक्स करते हैं। यस यार, इस Projector को थोड़ा, आखिर भाई साहब डब्बे में क्या क्या है ये भी तो पता चले। दोस्तों सबसे पहले तो बॉक्स देख लो भाई, बहुत ही बड़ा है। बाकी दोस्तों हैवी मटेरियल रेगुलर है उठाना भाई साहब। बाकी अब इसे अनबॉक्स करते हैं तो यहाँ सिंपली मैं इस प्लग एंड प्ले को चीज को ओपन कर देता हूँ और सिंपली यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले इंग्रीडियंट्स आ जाते हैं। लाइक ये कुछ चीजें हैं, एक HDMI cable मिल रही है फॉर कनेक्टिविटी। मैं भी भाई HDMI cable से अपने पीसी से इसको कनेक्ट करके चलाऊंगा। दो ग्लासेस भी है कि लाइक आप गेम या कुछ चीजें कर रहे हो ना तो उसमें काफी हेल्पफुल रहेगा। कलरफुल है, कुछ ऐसा खास नहीं, बट हाँ यूज कर सकते हो आप Projector में। बाकी एक गलत फन इसका ये भी है कि भाई दुनिया आप अलग ही नजरों से इससे देख सकते हो। यस सर, रेड से देखना चाहोगे या फिर ब्लू से, मतलब यार चश्मों का जो फन है ना वो रियल लाइफ में अलग ही मजा आएगा। और एकदम खतरनाक सा रिमोट भी मिल रहा है भाई, फोकस वोकस और वॉल्यूम एडजस्ट करने के, वॉल्यूम्स की बड़ी तेज है। साथ ही साथ सोर्स भी आप एडजस्ट कर सकते हो। एंड्रॉइड बेस रहेगा तो बाय डिफॉल्ट हम उस सोर्स को यहाँ से चेंज कर पाएंगे। बाकी वायरलेस कंट्रोल का भी अपना ही फन है भाई, रिमोट भी काफी हाई क्वालिटी का लग रहा है। और इवन ये पुरानी कनेक्टिविटी जो हम फोन में यूज करते थे भाई। आगे बढ़ते हैं भाई, अब सीधे Projector के अंदर डील करते हैं। तो यहाँ मैं इसका डब्बे को अब बाहर निकालता हूँ। Here we go. ठीक है ठीक है ठीक है, अंदर एक वारंटी कार्ड मिल रहा है, इसको साइड कर देते हैं। तो मेन Projector अपना ये रहा भाई, काफी ढासू लग रहा है देखने में वैसे तो, इनको भी हटाते हैं साइड वाले। Time for the real unbox, like पहला लुक हमें अब मिलेगा। ओके, काफ़ी हद तक Projector जैसा आपने शायद अपने स्कूल में या फिर कॉलेजेस में देखा हो उस तरीके का लुक है, पर थोड़ा एडवांस है उन सबसे देखा जाए तो। सबसे पहले तो ये इसका ऐसे हटाने के बाद ओके, यहाँ से हमारा लेंस आ जाता है जो ऑटो एडजस्ट हो जाता है। ये सब चीज़ें एडवांस है थोड़ी, अगर फ्रंट से देखोगे तो ठीक ठाक लुक है। आगे दोस्तों एक सारा कंट्रोल वाला है, ये टच वाला फील आता है, ये मैंने अभी चलाया था तब मैंने देखा था, ये भी यूज़ करके देखेंगे, मज़ेदार है। अगर कनेक्टिविटी की बात करूँ तो यहाँ आप देख सकते हो भाई HDMI से भी कनेक्ट कर सकते हो, AV जैक जो समझ रहे हो टीवी टाइप वाले, ऑडियो आप इससे डायरेक्टली खींच सकते हो, यूएसबी भी मिलते हैं, और RJ45 भी है इंटरनेट के लिए, क्योंकि बेसिकली आप इसको एक एंड्रॉइड की तरह भी यूज कर सकते हो, जैसे एंड्रॉइड टीवी होता है ना उस तरीके की चीज है, टीवी मान लो वो भी बोल सकते हो। आगे दोस्तों अनबॉक्सिंग तो सुपर था, उससे बड़ी चीज आपको बताऊं, इसके अंदर हमें एंड्रॉइड 9.0 मिलता है और 4K display. Again भाई एक Projector के अंदर एंड्रॉइड 9 पूरा गलत सीन होने वाला है भाई। अभी थोड़ा आपको बड़ा पर्दे पे जो चीजें हैं ना फिल्म हॉल बना देते हैं आज। बाकी दोस्तों एंड्रॉइड चलाने से पहले एक बार आपको लुक ऑन दिखा देता हूँ। यहाँ से मैंने इसको पावर दे दी है, ठीक है। इसके अलावा इसका लुक देख सकते हो बहुत फैंटास्टिक। यहाँ इसका यार लेंस रहने वाला है, पीछे मैंने एक HDMI connect कर दी है, ये मेरे कंप्यूटर से डायरेक्टली आ रही है, तो कंप्यूटर में GTA 5 डली हुई है। साथ ही साथ पहले हम इसका एंड्रॉइड देखेंगे। अब इसे यार हम लोग स्टार्ट करते हैं तो ये रहा इसका रिमोट, और ये मेरे हिसाब से इसके अंदर देखो पावर बटन है, इसको मैं क्लिक करता हूँ और मोस्टली चांस है yes it's working now. Okay भाई बहुत तगड़ी रोशनी आई है सीधे फेस पे मेरे, और लेंस के आगे भी आ गई है, थोड़ा सा इसको इधर कर देता हूँ। ठीक है, ये चल गया हमारा Projector राइट now. और अगर मैं आपको वॉल पे दिखाऊं तो here you can see, oh my god भाई ये तो काफ़ी तगड़ा, अभी लोडिंग हो रही है, होने देते हैं। ये इसका भाई फोकस एडजस्ट करता है ऑटोमेटिकली आपकी स्क्रीन के हिसाब से। अच्छा चलो मैं पहले लाइट ऑफ कर देता हूँ ताकि रियल फन मिले। तो राइट now आप देख सकते हो क्या ही इसका बड़ा भाई लुक है, ये देख रहे हो, ये मेरे पूरा यार बिछड़ गया इस पे। इवन यार अगर लाइट जला के आपको दिखाऊं तो here you can see एक कोने से भाई दूसरे कोने तक। अच्छा एक चीज और दिखाता हूँ, डबल बार अगर ये मैं टैप करता हूँ तो यहाँ हम लोग इसको यार छोटा भी कर सकते हैं, व्यूइंग एंगल जो होता है ना इस चीज को। बट अगर मैं दो बार क्लिक करता हूँ तो here you can see again we are going for sixteen by nine, ये सबसे मेजर है। तो भाई बहुत बढ़िया। बाकी स्क्रीन साइज के लिए मैं एक फोटो जरूर डाल दूंगा, अभी आपको लग नहीं रहा होगा क्योंकि अंधेरा है ना चारों तरफ। अच्छा देखो इसके अंदर हमें प्रीमियम भाई एंड्रॉइड नाइन मिल रहा है राइट now, आप देख सकते हो ये सब कुछ एंड्रॉइड नाइन पे चल रहा है। इसके अंदर बड़ी सारी चीजें, नेटफ्लिक्स मिलता है, फिर स्पोर्ट्स आप देख सकते हो, डिज्नी प्लस हॉटस्टार। इवन मुझे लगता है आप इसमें यार चीजें मतलब ऐप्स वैप्स भी आराम से डाल सकते हो। अगर मैं यूट्यूब चलाऊं, लीजिए सर क्वालिटी तो भाई शाहरुख खान के गाने में ही मिलेगी। तो ये देखिए sir wide angle wide view, और भाई इसमें आप पठान देखिए या फिर कोई और फिल्म, जो मजा आएगा ना सही में भाई। स्क्रीन साइज बहुत ही बड़ा है इस पे, म्यूजिक नहीं सुना सकते, बाकी वीडियो देखो भाई इसी के साथ। मन कर रहा है तो आप भी बीच में आके डांस कर सकते हो, इतनी बड़ी स्क्रीन है भाई, कुछ तो फायदा उठाएंगे। ठीक है, इसके अलावा अगर मैं बैक जाता हूँ भाई, ज्यादा देर नहीं चला सकते, कॉपीराइट वॉपीराइट वाली बात है। अब राइट now मैं भाई आपको क्वालिटी दिखा रहा हूँ, एकदम फोर के मैंने वीडियो चला दी है। वैसे ये Projector फोर के सपोर्ट है, बट जैसा आप जानते हो भाई बहुत बड़ी स्क्रीन हो जाती है। तो here you can see the picture quality. Even भाई हम इसमें ना फोकस एडजस्ट कर सकते हैं, लाइक अभी मैं माइनस कर रहा हूँ, देख रहे हो, तो थोड़ा ये ब्लर सा हो रहा है, देख रहे हो। अब मैं इसको यार प्लस करूंगा तो ये फोकस अपना जैसे ये दिखा रहा है ना स्क्रीन पे, इसको हमें एडजस्ट करके बेटर व्यू लाना है। लाइक ये, ये बहुत ही ऑसम लग रहा है राइट now, और पूरी वॉल को कवर कर लिया इसने। जो फन है ना, आवाज़ मैं बढ़ा नहीं रहा हूँ क्योंकि बहुत तेज आवाज़ है। ये देखो अभी ये नॉर्मल ट्वेल्व पे सोच लो आपको आ रही होगी ज़रूर, समझ रहे हो, आवाज़ बहुत ही फाइन है और बहुत तेज है भाई, तो कम ही रखनी पड़ेगी। तो पिक्चर व्यूइंग एक्सपीरियंस तो भाई टॉप क्लास है सही में ना। बाकी अब देखो भाई सिनेमा घर का तो आपको यार पूरा फील दे दिया, हॉल बना लो घर कोई टीवी का जरूरत नहीं है मेरे हिसाब से, टीवी की मेरे को आवश्यकता पड़ेगी नहीं। और यही चीज़ आपके साथ भी है, इसको ही लगा देंगे, मनोरंजन का पात्र है। आवाज़ इसकी बहुत तेज है भाई सही में, एक हॉल वाली जो फील होती है ना कंप्लीटली आ जाती है। एक चीज़ और है भाई, इसको आप कोई भी अपनी व्हाइट वॉल होगी ना उस पर डायरेक्टली प्रोजेक्ट करो, पर्दे वर्दे की भी आवश्यकता नहीं। और ब्राइटनेस तो आपने देख ही ली है, बट रियल फन तो भाई मैंने इसको gaming के लिए लिया है। gaming और इतनी बड़ी स्क्रीन पे देखो, अभी मैं एक ही गेम टेस्ट कर रहा हूँ gta 5, वैसे इसमें एंड्रॉयड भी है जैसा मैंने आपको बताया, तो क्या इसमें मतलब कि अलग गेम्स भी डाल सकते हैं, बोलोगे तो अलग वीडियो कर सकते हैं एंड्रॉयड गेम्स की, बट राइट now हम लोग भाई इसमें gta 5 test करेंगे। और भाई मैं बिल्कुल एक्साइटेड हो रखा है, पीसी रेडी है, इस पीसी को कनेक्ट करते हैं और शुरू करते हैं, let's go. बाकी अब बारी है भाई गेम्स की, तो गेम्स के लिए भाई मेरे को अपने रिमोट के अंदर भाई सोर्स बटन क्लिक करना है। यहाँ एच डी एम आई वन पे जाऊंगा क्योंकि उसी से मेरा पीसी कनेक्ट है राइट now. तो ये लो यार पीसी मेरा पूरा खुल गया, देख रहे हो ना, ये अपना जो पीसी हम लोग चलाते हैं बैकग्राउंड में वॉलपेपर भी चल रहा है एकदम। ठीक है भाई, अब gta 5 मैं यहाँ ओपन करता हूँ, तो इसमें यार मेरे को एपिक गेम्स लिखना पड़ेगा, ठीक है।
सब कुछ एकदम मज़ेदार लग रहा है ना। विंडोज़ 11 हम लोग चला रहे हैं इतनी बड़ी स्क्रीन में, ऊपर से gta 5 खेलने जा रहे हैं। ठीक है ठीक है ठीक है। गेम्स तो यार मेरे पास हिटमैन भी थी, पर चलो gta 5 का फ़ैन बेस बहुत बड़ा है। हम लोग एंड्रॉयड गेम्स भी टेस्ट कर सकते थे, जैसे ये एंड्रॉयड वाला है, पर चलो कोई नहीं, gta 5 ही अभी सही रहेगी। ठीक है दोस्तों, अब मैं स्टोरी मोड यहाँ पे चला रहा हूँ, ऑनलाइन का सवाल ही नहीं उठता है, सीधी सी बात है। बाकी हाँ, ये gta 5 का लोगो क्या करूँ, यहाँ से वैसे पकड़ के खींच के किधर मैं खड़ा हो जाऊँ क्या यहाँ पे, एकदम वैसा वाला सीन लग रहा है भाई, इतनी बड़ी स्क्रीन बना दी ना। ठीक है दोस्तों, ये रही अपनी gta 5 जो इतनी बड़ी स्क्रीन में मैं इस समय खेल रहा हूँ कि मैं खुद हैरान हूँ। ये ले लीजिए यार, गाड़ी ले ली है मैंने, अगेन ये गाड़ी अपने पास पड़ी रहती है हमेशा। और यहाँ आप यार सुपर ऑसम, भाई क्या गलत चल रही, क्या स्मूथनेस है। और एक तो इतनी बड़ी स्क्रीन, ऊपर से यार स्मूथनेस। अच्छा आप कंपेयर करना चाहते हो कि कौन कितना बड़ा है, तो ये देखो यार मैं दिखाता हूँ आपको। ये गाड़ी है ना, ये गाड़ी देखो, ये मैं ऐसे यहाँ तक, ये देखो मेरे साइज से आप नोटिस कर सकते हो कितनी बड़ी स्क्रीन में राइट now मैं gta 5 चला रहा हूँ। अच्छा एक्सपीरियंस करना तो अलग ही फन है यार। ये लीजिए यार, ये, ये ए, मेरे सामने चलाएगा क्या, ये ले भाई, ऐसी ड्रिफ्ट मारेंगे, हैरान करके परेशान कर देंगे। शहर की तरफ मेरा मुंह मोड़ लिया भाई मैंने गाड़ी का, ये लो, हाँ ये ले, ये ले, फुल स्पीड में। स्मूथनेस देखो यार, मतलब मैं gaming के लिए क्यों इसको बोल रहा हूँ आपको, क्योंकि जो लैग रहता है ना एक प्रोजेक्टर्स में बेसिकली बनाते हैं ये लोग स्टडी पर्पस के लिए, बट gaming अगर करना चाहे आदमी परेशान भाई, तो यहाँ आप ये चीज़ कर सकते हो, है ना। शहर में आ जाओ, कोई दिक्कत ही नहीं है, एफ पी एस सुपर औसम आ रहे हैं। वैसे एफ पी एस तो आपके सिस्टम पे भी डिपेंड करते हैं, ये चीज़ मत बोलना। बाकी Projector सुपर ऑसम काम कर रहा है, देख सकते हो result in front of you. ये गाड़ी मैं पकड़, अरे भाई बंदा उड़ गया मेरा, कोई दिक्कत नहीं, चलेगा चलेगा। बाकी दोस्तों ये कंप्लीटली सीन है lag free gaming 4K display में इतनी बड़ी स्क्रीन पे। वैसे रिकॉर्डिंग अगर आप करोगे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, और भाई अपने वॉल पे चला दो, दोस्त वोस्त को चौंका दो, वो वाला सीन है। बाकी हाँ Projector मुझे काफ़ी फाइन लगा। एक चीज़ है कि भाई आप अगर आप एक टीवी ढूंढ रहे थे घर वर में लगाने के लिए, तो मेरे को लगता है उसका रिप्लेसमेंट भी आप बोल सकते हो, क्योंकि इनबिल्ट देखा ना आपने एंड्रॉइड में कितना कुछ है, साथ ही साथ gaming भी आप कर सकते हो, gaming प्लस एंड्रॉइड दोनों फील। टीवी की काट दो भाई, वो जो चीज़ है ना उसको खत्म। बाकी हाँ इसका यार बाय लिंक हो गया, या जो प्राइसिंग है वो आप डिस्क्रिप्शन से चेकआउट कर सकते हो, ये कितने का Projector है। इवन यार मेरे को काफी अच्छा लगा इस प्राइस के हिसाब से। बाकी आप बताओ आप इसको 10 में से कितना पॉइंट दोगे, मुझे तो खतरनाक लगा भाई। बाकी चलो यार इस वीडियो में इतना। बाकी हाँ यार अगर वीडियो पसंद आई हो तो बिल्कुल लाइक कर सकते हो, दोस्तों को भी थोड़ा बोलो यार ये Projector Projector लगाए क्या ये टीवी चला रहे हैं, हाँ, शेयर मारो उनको भी। बाकी यहाँ सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।